नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q GK पर। आज मैं आपके लिए विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 क्वेश्चन जो करवा रहा था उसका पार्ट टू वीडियो लेकर आया हूं। मैं आपको हर पार्ट में मोस्ट इंपॉर्टेंट विज्ञान के क्वेश्चन करवा रहा हूं। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि मैं आपको हर पार्ट में मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड क्वेश्चन करवा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पारे का न्यूनतम हिमांक कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस। माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस जो है ये पारे का न्यूनतम हिमांक होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे ना बात हुई है हिमांक की। हिमांक को हम फ्रीजिंग पॉइंट भी बोलते हैं। मैंने यहाँ पे आपको बताया कि जो पारा होता है, पारा को फ्रेंड्स हम मरकरी भी बोलते हैं, ठीक है। मरकरी एक तरह का धातु होता है, ठीक है। वो मैंने आपको बताया उनतालीस डिग्री सेल्सियस होता है इसका हिमांक। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि पानी का हिमांक कितना होता है, तो फ्रेंड्स पानी का जो हिमांक होता है वो होता है जीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक है। ये भी आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रेंड देखो, यहाँ पे मैंने आपको बताया कि माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस होता है पारे का न्यूनतम हिमांक। अगर इसकी एग्जैक्ट वैल्यू पूछी जाए आपसे तो फ्रेंड्स वो होता है minus thirty eight point eight three degree Celsius पारे का न्यूनतम हिमांक, ठीक है। वैसे राउंड ऑफ में हम माइनस उनतालीस लिखते हैं, ठीक है। बात यहाँ पे पारे की हुई है। पारा फ्रेंड जो होता है एक तरह का धातु है, या बोल सकते हो ये एक तरह का तरल धातु है। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि तरल धातु का नाम बताइए, तो फ्रेंड तरल धातु जो होता है सिर्फ एक ही है, उसका नाम है पारा यानी मरकरी, ठीक है। इसका जो फ्रेंड परमाणु क्रमांक होता है ना, वो होता है इसका अस्सी, और इसका जो फ्रेंड सिंबल होता है वो एच जी होता है। ये भी आपने याद रखना है। जितनी भी आपको मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ ना फ्रेंड, सब अपने आप में क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, लेंस सूत्र। लेंस सूत्र को हम लेंस फार्मूला भी बोलते हैं, क्या होता है? सही आंसर है option A one upon V minus one upon U is equal to one upon F. One upon V minus one upon U is equal to one upon F जो होता है फ्रेंड्स, ये लेंस सूत्र होता है, ठीक है। ये भी आपने याद रखना है। फ्रेंड्स मैंने आपको लेंस सूत्र के बारे में बता दिया। आपसे एग्जाम में अगर ये पूछा जाए कि मिरर फार्मूला क्या होता है, मिरर फार्मूला को हिंदी में हम बोलते हैं दर्पण सूत्र, ठीक है। मिरर फार्मूला ये आप हिंदी में बोल सकते हो दर्पण सूत्र। तो फ्रेंड्स आपसे अगर एग्जाम में ये पूछा जाए तो आपका आंसर क्या होगा, one upon F is equal to one upon U plus one upon V. ये भी आपने याद रखना है। देखो फ्रेंड्स यहाँ पे जो एफ है ना, ये जो एफ है इसको हम बोलते हैं फोकल लेंथ, ठीक है, ये आपने याद रखना है। यहाँ पे जो फ्रेंड्स we है इसका मतलब होता है कि जो हमारा इमेज है उसकी दूरी कितनी है, यानी जो हमारा प्रतिबिंब है उसकी दूरी कितनी है, उसको हम लिखते हैं वी से, ठीक है। यहाँ पे जो फ्रेंड्स you है इसका मतलब होता है कि ऑब्जेक्ट की दूरी कितनी है, उसको हम लिखते हैं यू से। ये भी आपने याद रखना है। दोनों फॉर्मूले एग्जाम में पूछे गए हैं और एग्जाम में कई बार रिपीट भी हुए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, परमाणु विखंडन में यूरेनियम को कौन तोड़ता है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन जो होता है फ्रेंड्स ये परमाणु विखंडन में यूरेनियम को तोड़ता है। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है परमाणु विखंडन की। सबसे पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, जो परमाणु विखंडन होता है इसको हम न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन भी बोलते हैं, न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन, ठीक है। और फ्रेंड्स ये रिएक्शन ऐसा होता है कि जो एटम बम होता है यानी जो परमाणु बम होता है ना फ्रेंड्स, वो न्यूक्लियर फिजन यानी परमाणु विखंडन सिद्धांत पर ही कार्य करता है, ठीक है। ये आपने याद रखना है, परमाणु बम, ठीक है। ये भी आपने एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। और फ्रेंड्स ये जो परमाणु विखंडन होता है ना फ्रेंड्स, ये एक तरह का चेन रिएक्शन है, ठीक है, चेन रिएक्शन है, ये भी एग्जाम में पूछा गया है। बात फ्रेंड्स यहाँ पे यूरेनियम की हुई है, ठीक है। यूरेनियम जो है ये एक तरह का रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, या आप बोल सकते हो रेडियो धर्मी तत्व है यूरेनियम। यूरेनियम का जो फ्रेंड्स सिंबल होता है ना वो यू होता है, ये भी आपने याद रखना है। अगर हम इसकी बात करें परमाणु क्रमांक की, फ्रेंड्स एटॉमिक नंबर को ना हम परमाणु क्रमांक भी बोलते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये होता है इसका यूरेनियम का 92, ठीक है। अगर आपसे एग्जाम में पूछ ले कि यूरेनियम का जो मास नंबर, मास नंबर को हम द्रव्यमान संख्या भी बोलते हैं, वो कितना होता है फ्रेंड्स? वो होता है 238। ये भी आपने याद रखना है, जितनी आपको मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। मैंने यहाँ पे आपको बताया कि परमाणु विखंडन में यूरेनियम को कौन तोड़ता है, तो वो न्यूट्रॉन तोड़ता है, ठीक है। अब ये रिएक्शन मैं आपको करके बताता हूँ, क्योंकि रिएक्शन भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें पूछा जाता है कि जब यूरेनियम के साथ हम न्यूट्रॉन को हिट करवाते हैं तो जो प्रोडक्ट आता है हमारे पास वो क्या आता है, तो वो मैं आपको रिएक्शन करके बताता हूँ ताकि फ्रेंड्स आपको एग्जाम में ये आंसर देने में ईजी रहे। मैं आपको रिएक्शन करके बताता हूँ, ये रिएक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। सबसे पहले फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, हम यूरेनियम लेंगे, ठीक है। यूरेनियम जो लेंगे फ्रेंड्स, इसका परमाणु क्रमांक मैंने आपको बताया 92 होता है, लेकिन इसमें जो हम यूरेनियम का जो आइसोटोप यानी समस्थानिक यूज़ करेंगे वो 235 वाला यूज़ करेंगे, ठीक है, 235 वाला यूज़ करेंगे। इसमें हम क्या करते हैं, बहुत ही फास्ट जो न्यूट्रॉन होता है वो इसमें हिट करवाते हैं ताकि यूरेनियम को हम तोड़ें और रिएक्शन स्टार्ट हो सके, ठीक है। हम क्या करते हैं, न्यूट्रॉन लेते हैं। न्यूट्रॉन का फ्रेंड्स जो परमाणु क्रमांक होता है, एटॉमिक नंबर होता है वो वन होता है, और इसका जो फ्रेंड्स मास नंबर होता है वो वन होता है, ठीक है। जैसे ही हमने हिट करवाया फ्रेंड्स, यहाँ पे एक अनस्टेबल न्यूक्लियस बनेगा, ठीक है, अनस्टेबल न्यूक्लियस बनेगा, वो बनेगा हमारे पास यूरेनियम 92, ठीक है, और ये एक इसमें जुड़ जाएगा, ये 236 बनेगा। फ्रेंड्स ये जो चीज़ है ना ये अनस्टेबल है। अब जो फ्रेंड्स ये टूटेगा ना, ये बहुत ही खतरनाक रिएक्शन होता है, इसी को फ्रेंड्स हम चेन रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है। ये टूटेगा फ्रेंड्स, यहाँ पे लिख के बताता हूँ, ये टूटेगा आपका क्रिप्टॉन में, ठीक है। क्रिप्टॉन का जो फ्रेंड्स सिंबल होता है वो होता है 36, और इसका जो फ्रेंड्स मास नंबर होता है यानी द्रव्यमान संख्या होता है वो होता है 92। और फ्रेंड्स ये टूटेगा किसमें, ये टूटेगा बेरियम में, ठीक है। अभी फ्रेंड्स रिएक्शन कंप्लीट नहीं हुआ है। बेरियम का जो फ्रेंड्स परमाणु क्रमांक होता है वो छप्पन होता है और 141 होता है। तो फ्रेंड्स ये जो टॉपिक, ये जो मैंने आपको करवाया ना फ्रेंड्स, ये खुद में एक टॉपिक है और इसमें से एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जब न्यूट्रॉन को हम हिट करवाते हैं तो प्रोडक्ट क्या आता है, क्रिप्टॉन आता है, बेरियम आता है। क्रिप्टॉन का जो फ्रेंड्स एटॉमिक नंबर होता है यानी परमाणु क्रमांक होता है वो छत्तीस होता है और बेरियम का कितना होता है, छप्पन होता है, ठीक है। ये सब आप याद कर लेना। अब फ्रेंड जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो इसमें प्रोडक्ट में निकल रही है ना, वो बहुत सारी इसमें एनर्जी निकलेगी, ठीक है, बहुत सारी एनर्जी निकलेगी और साथ में तीन न्यूट्रॉन आ रहा है, ठीक है। कितना न्यूट्रॉन आ रहा है? तीन न्यूट्रॉन, यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं आपके सामने, तीन एनर्जी निकली और साथ में तीन न्यूट्रॉन, ठीक है, एन जीरो वन, मतलब आपने एक न्यूट्रॉन को हिट किया था, एक से तीन पैदा हो गए फ्रेंड्स, ठीक है। और ऐसे फ्रेंड्स ये रिएक्शन बनता जाएगा, तीन से फिर नौ पैदा होंगे और फ्रेंड्स फिर नौ से फिर सत्ताईस पैदा होंगे, मतलब फ्रेंड्स ये रिएक्शन खत्म नहीं होता, इसलिए फ्रेंड्स इस रिएक्शन को हम चेन रिएक्शन भी बोलते हैं, ठीक है। ये भी आपने याद रखना है और ये न्यूक्लियर फ्यूजन का मैंने एग्जाम्पल दे के समझा दिया आपको अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एक वाट आवर कितने जूल के बराबर होता है? सही आंसर है ऑप्शन ए छत्तीस सौ जूल के बराबर होता है एक वाट आवर। ये भी आपने याद रखना है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। क्वेश्चन है हमारा, द्रव्यमान m और 9m के दो निकाय समान गतिशील ऊर्जा के साथ स्थानांतरित हो रहे हैं तो उनकी रैखिक संवेग का अनुपात डैश होगा। सही आंसर है ऑप्शन ए एक अनुपात तीन होगा। अब मैं आपको फ्रेंड्स ये न्यूमेरिकल सॉल्व करके बताता हूँ, बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है और ये हर एग्जाम में पूछा ही जाता है क्वेश्चन, ठीक है। सबसे पहले फ्रेंड्स हमें क्या बोला गया है कि जो द्रव्यमान है हमारे पास m और 9m, ठीक है, इनकी जो गतिशील ऊर्जा है वो बराबर है। गतिशील ऊर्जा को फ्रेंड्स हम काइनेटिक एनर्जी भी बोलते हैं और के ई से लिखते हैं, यानी हमें इनका पता लग गया कि इनका जो गतिशील ऊर्जा है वो बराबर है, या बोल सकते हो काइनेटिक एनर्जी बराबर है। पहली लाइन से तो फ्रेंड्स हमें ये चीज़ क्लियर हो गई। फिर हमसे पूछा गया है कि उनके रैखिक संवेग का अनुपात क्या होगा, ठीक है। हमसे ये पूछा गया कि रैखिक संवेग यानी कि मोमेंटम, हमसे मोमेंटम पूछा गया है, ठीक है। अब मोमेंटम को फ्रेंड्स हम P से लिखते हैं, ठीक है। तो हम हम इसका फॉर्मूला यूज़ करेंगे। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए फ्रेंड जो संवेग होता है यानी मोमेंटम होता है, इसका फॉर्मूला क्या होता है, P is equal to M V, ठीक है। ये आपको पता है P क्या है, इसमें मोमेंटम है या आप बोल सकते हो संवेग है। M क्या है यहाँ पे, मास, जिसे कि हम द्रव्यमान भी बोलते हैं। V है यहाँ पे वेलोसिटी, जिसे कि हम वेग भी बोलते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो गतिशील ऊर्जा है यानी काइनेटिक एनर्जी है, इसका भी एक फॉर्मूला होता है। फ्रेंड्स ये फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वेयर, यानी one by two M V square, ठीक है। ये दोनों फॉर्मूले मैंने यहाँ पे लिख लिए। तो देखो फ्रेंड्स एक चीज़ आप समझना कि मैं क्या करूँगा, ये जो फ्रेंड्स P है ना मेरे पास, ठीक है, ये जो P है यानी संवेग है, इसको मैं इसमें फिट करूँगा, ठीक है। तो इसमें फिट करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो एम वी स्क्वेयर है ना, एम वी स्क्वेयर, कुछ मैं ऐसा करूँ कि यहाँ पे एम स्क्वेयर हो जाए, यानी एम के ऊपर दो आ जाए, ठीक है। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, ये P जो है इसमें फिट हो जाएगा। देखो फ्रेंड्स मैं क्या करता हूँ फिर, देखो नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या कर रहा हूँ, काइनेटिक एनर्जी है, ठीक है, यहाँ पे एक बटे दो लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे एम वी स्क्वेयर भी है। मैं क्या करूँगा फ्रेंड्स को यहाँ पे मैं m से मल्टीप्लाई करूँगा और m से ही डिवाइड करूँगा। तो देखो फ्रेंड्स अब क्या होता है कि काइनेटिक एनर्जी बराबर किसके आ गया, one by two M square V square upon M, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखो m स्क्वेयर है और we square है, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, वन बाई टू एम, ठीक है, M we square लिख सकता हूँ ना फ्रेंड्स ये, ठीक है। तो ये किसके बराबर आ गया, ये आ गया मेरे पास एक बटे दो, ठीक है, नीचे एम, और एम वी किसके बराबर है, ये एम वी बराबर है पी के, ये ना पी के बराबर है ना ये, तो यहाँ पे आ गया पी स्क्वायर। मतलब फ्रेंड्स मेरे पास जो काइनेटिक एनर्जी है वो बराबर किसके आ गया, P square upon two M के। इनका जो गतिशील ऊर्जा है वो बराबर है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, के ई वन जो है ये बराबर किसके है, के टू के, क्योंकि दोनों आपस में बराबर है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे पास क्या आ जाएगा, P one square upon two M बराबर किसके आ जाएगा ये, P two square upon two into नौ एम, ठीक है, क्योंकि एक का जो मास था वो एम था, दूसरे का नौ एम था। अब यहाँ से फ्रेंड्स मैं काटता हूँ, ये दो से दो कट गया, ठीक है, तो मेरे पास क्या आ गया ये P one square upon P two square बराबर आ गया मेरे पास एक बटे नौ, ठीक है। जब इसको आप सॉल्व करोगे फ्रेंड्स ये एक बटे तीन आ जाएगा, यानी कि हमारे पास जो आंसर आ गया वो कितना आ गया, एक बटे तीन अनुपात, ठीक है फ्रेंड्स। ये स्क्वायर जो है फिर कैंसिल आउट हो जाएगा, एक बटे तीन मेरा आंसर आ गया, मैंने आपको यहाँ पे प्रूफ भी करवा दिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, दर्पण बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन ए सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है। और फ्रेंड्स ये जो सिल्वर नाइट्रेट है इसका फॉर्मूला होता है ए जी एन ओ थ्री, ये भी आपने याद रखना है, एग्जाम में पूछा जाता है कि सिल्वर नाइट्रेट का सूत्र क्या होता है, ए जी एन ओ थ्री होता है। और दर्पण बनाने में हम सिल्वर नाइट्रेट का ही प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत का क्या अर्थ है? सही आंसर है ऑप्शन ए, ऊर्जा जो होता है संरक्षित है, ना इसका सृजन होता है और ना ही इसका विनाश होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। देखो फ्रेंड्स, सृजन को हम बोलते हैं क्रिएशन, ठीक है, क्रिएशन, और इसको हम बोलते हैं डिस्ट्रॉय, विनाश को। तो क्वेश्चन हमें ये कह रहा है कि जो फ्रेंड्स ऊर्जा होता है, यानी जो एनर्जी होता है ना फ्रेंड्स, इसको ना ही हम क्रिएट कर सकते हैं और ना ही हम इसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ठीक है। बस हम उसको क्या कर सकते हैं, एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में हम चेंज कर सकते हैं। यही होता है ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत का मतलब, यानी ऊर्जा संरक्षित है, ना इसका सृजन होता है ना ही इसका विनाश होता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया। फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन का लेवल देखिए आज पता लग गया होगा, सभी क्वेश्चन जो है एग्जाम ओरिएंटेड है और किसी भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। इस वीडियो में आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट छियालीस क्वेश्चन करवाने वाला हूं। जब आपके छियालीस क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे, सभी क्वेश्चन एक बार फटाफट से रिवीजन भी करवाने वाला हूं, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएं और याद भी हो जाएं। लास्ट में मैंने आपके लिए इन सभी क्वेश्चन का टेस्ट भी रखा है, ठीक है, टेस्ट आप जरूर अटेम्प्ट करना। जिस बल के कारण गतिशील वस्तु में केंद्र से दूर भागने की प्रवृत्ति रहती है उसे क्या कहते हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन ए अपकेंद्री बल कहते हैं। जिस कारण से गतिशील वस्तु में केंद्र से दूर जाने की प्रवृत्ति रहती है उसे हम कम अपकेंद्री बल कहते हैं, या आप बोल सकते हो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी कहते हैं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी कहते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, वृत्ताकार पथ में केंद्र की ओर लगने वाले बल को क्या कहते हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन बी अभिकेंद्री बल कहते हैं। अभिकेंद्री बल को फ्रेंड्स हम सेंट्रीपिटल फोर्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेंट्रीपिटल फोर्स, ये भी आपने याद रखना है। अभिकेंद्री बल को हम सेंट्रीपिटल फोर्स भी कहते हैं। ये बल ऐसा होता है फ्रेंड्स, वृत्ताकार पथ में केंद्र की ओर लगने वाले बल को हम कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, दृश्यमान स्पेक्ट्रम। दृश्यमान स्पेक्ट्रम को हम विजिबल स्पेक्ट्रम भी बोलते हैं, का तरंग दैर्ध्य कितना होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, उनतालीस सौ अंगस्ट्रॉम से लेके छिहत्तर सौ अंगस्ट्रॉम होता है। ठीक है, एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन ये पूछा जाएगा आपसे कि दृश्यमान स्पेक्ट्रम जो होता है उसका तरंग दैर्ध्य कितना होता है, यानी वेवलेंथ कितनी होती है, तो आपका आंसर होगा उनतालीस सौ अंगस्ट्रॉम से लेके छिहत्तर सौ अंगस्ट्रॉम तक होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। पहाड़ों पर पानी निम्नलिखित किस तापमान पर उबलने लगता है? सही आंसर है ऑप्शन ए, 100 डिग्री सेल्सियस से कम तापमान पर। पहाड़ों पर जो फ्रेंड्स पानी होता है ना, वो 100 डिग्री सेल्सियस से कम पर ही उबलने लग जाता है। अब तक फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता था, आपसे एग्जाम में ये पूछा जाता था कि पहाड़ों पर जो पानी का बॉइलिंग पॉइंट है, यानी बॉइलिंग पॉइंट को हम हिंदी में क्वथनांक भी बोलते हैं, बॉइलिंग पॉइंट बोल लो या आप बोलो क्वथनांक, क्वथनांक, ठीक है, उस पर क्या फ़र्क पड़ता है? आप बोलते थे कम हो जाता है, ठीक है, कम हो जाता है, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है कि जो आपका बॉइलिंग पॉइंट है यानी क्वथनांक है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। कितना कम हो रहा है? 100 डिग्री से कम हो रहा है। आप सभी को पता है कि जो पानी फ्रेंड जब उबलता है ना, वो 100 डिग्री सेल्सियस पे उबलता है, लेकिन जब आप पहाड़ों पे जाओगे वो 100 डिग्री सेल्सियस से कम तापमान पर ही उबलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स जब आप ऊंचाइयों पे आप जाते हो ना तो प्रेशर कम हो जाता है, या बोल सकते हो दाब जो है वो कम हो जाता है। दाब कम होने की वजह से फ्रेंड्स जो बॉइलिंग पॉइंट है यानी क्वथनांक है वो कम हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये इसका पीछे रीज़न था। जितनी मैं आपको फ्रेंड्स डिटेल में पढ़ा रहा हूँ ना फ्रेंड्स, मैं आपको जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में बन सकते हैं ना इस क्वेश्चन से रिलेटेड या इस टॉपिक से रिलेटेड, वो सभी मैं आपको करवा रहा हूँ। ठीक है, हम कोहरे हम कोहरे के दौरान देख नहीं सकते हैं, इसका मुख्य कारण क्या होता है? सही आंसर है प्रकाश का प्रकीर्णन। प्रकाश का प्रकीर्णन जिसे कि हम स्कैटरिंग ऑफ लाइट भी बोलते हैं, इस कारण से हम कोहरे के टाइम पे देख नहीं सकते हैं। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दाब का विमीय सूत्र क्या होता है? सही आंसर इसका option A M one L minus two T minus two. यहाँ पे लिख देता हूँ M L minus one T minus two जो है ये दाब का विमीय सूत्र होता है, ये आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विमीय सूत्र को हम डायमेंशन फॉर्मूला भी बोलते हैं, डायमेंशन फॉर्मूला भी बोलते हैं विमीय सूत्र को। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, धूमकेतु जिसे कि हम कॉमेट्स भी बोलते हैं किसके चारों ओर घूमते हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी, सूर्य के चारों ओर घूमते हैं। धूमकेतु जिसे कि हम कॉमेट्स भी बोलते हैं किसके चारों ओर घूमते हैं? सूर्य के चारों ओर घूमते हैं। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, निम्न में से कौन सा तत्व प्रकृति में नहीं होता लेकिन कृत्रिम रूप से उत्पादित किया जा सकता है? सही आंसर है ऑप्शन डी प्लूटोनियम। प्लूटोनियम जो है फ्रेंड्स एक तरह का रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, या आप बोल सकते हो रेडियोधर्मी तत्व है। ये एक ऐसा तत्व है जो कि प्रकृति में नहीं पाया जाता लेकिन कृत्रिम रूप से उत्पादित किया जा सकता है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें प्लूटोनियम की, प्लूटोनियम जो प्लूटोनियम जो होता है फ्रेंड्स इसका सिंबल Pu होता है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। और इसका जो फ्रेंड्स परमाणु क्रमांक होता है वो 94 होता है, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, जब तापमान धीरे धीरे कम, में कमी आती है तो विशिष्ट ऊष्मा पर क्या प्रभाव पड़ेगा? सही आंसर इसका ऑप्शन ए कम हो जाएगा। जब तापमान में धीरे धीरे कमी आती है फ्रेंड जो विशिष्ट ऊष्मा होता है उसमें कमी आ जाती है। अगर आपसे फ्रेंड्स एग्जाम में ये उल्टा करके पूछ ले कि जब तापमान धीरे धीरे बढ़ता है तो विशिष्ट ऊष्मा में क्या प्रभाव पड़ेगा, तो आपका आंसर होगा जो विशिष्ट ऊष्मा है यानी कि स्पेसिफिक हीट है फ्रेंड्स वो बढ़ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ये भी आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मानव गुर्दे की पथरी में पाया जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक कौन सा होता है? सही आंसर है option C calcium oxalate. Calcium oxalate जो होता है फ्रेंड्स ये मानव गुर्दे की पथरी में पाया जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक होता है। फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे आपको बताया कैल्शियम ऑक्सलेट होता है मानव गुर्दे की पथरी में। आपसे एग्जाम में ना कैल्शियम ऑक्सलेट का जो फॉर्मूला होता है यानी सूत्र होता है वही पूछा जा सकता है। तो फ्रेंड्स वो होता है C A C two O four, ये भी आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। कभी कभी फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में ना ये ये लिख के नहीं देंगे, आपको डायरेक्टली फॉर्मूले पे बात करेंगे, ठीक है, तो कोई फॉर्मूला भी याद होना चाहिए, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वस्तु का भार किस बल पर निर्भर करता है? सही आंसर है ऑप्शन सी गुरुत्वाकर्षण बल पर। जो वस्तु का भार होता है ना फ्रेंड्स वो गुरुत्वाकर्षण बल पर निर्भर करता है, यह आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारहीनता वह स्थिति है जब किसी वस्तु का भार डैश प्रतीत होता है। सही आंसर इसका ऑप्शन ए नगण्य। नगण्य को फ्रेंड्स हम शून्य भी बोलते हैं और भारहीनता को हम बोलते हैं जीरो ग्रेविटी, ठीक है। भारहीनता वह स्थिति है जब किसी वस्तु का भार जो होता है ना फ्रेंड्स वो नगण्य प्रतीत होता है, ये आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सूर्य की फोटोग्राफी के लिए किस यंत्र का प्रयोग होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी स्पेक्ट्रोहीलियोग्राफ। स्पेक्ट्रोहीलियोग्राफ यंत्र होता है फ्रेंड जिस जिससे कि हम सूर्य की फोटोग्राफी में प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, द्रव्य का वह गुण जिसके कारण द्रव केश नली में अपने सतह से ऊपर चढ़ जाता है या नीचे उतर जाता है, इसे क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है फ्रेंड्स आपके लिए। सही आंसर है इसका ऑप्शन ए केशिकत्व। केशिकत्व जो होता है फ्रेंड, जिसे कि हम कैपिलरी एक्शन भी बोलते हैं, कैपिलरी एक्शन भी बोलते हैं, जिसे कि हम केशिकत्व क्रिया भी बोलते हैं। जब द्रव्य होता है ना फ्रेंड्स, वो द्रव्य अपनी सतह से ऊपर चढ़ जाता है या नीचे उतर जाता है, उसे हम केशिकत्व कहते हैं। एग्जाम्पल के फ्रेंड्स, जो पेड़ पौधे जितने भी होते हैं ना, जो पानी अपने ऊपर चढ़ाते हैं, उसके पीछे फ्रेंड्स यही नियम होता है, केशिकत्व का नियम, या बोल सकते हो कैपिलरी एक्शन। ये भी आपने याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। ताप बढ़ने पर द्रव की श्यानता पर क्या फर्क पड़ता है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी, घट जाता है। ताप बढ़ने पर फ्रेंड्स जो द्रव की श्यानता होती है ना, वो बढ़ जा, घट जाती है, ठीक है, घट जाती है। और फ्रेंड्स ये जो श्यानता होता है इसको हम विस्कोसिटी भी बोलते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। ताप बढ़ने पर गैसों की श्यानता पर क्या फर्क पड़ता है? ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है। सही आंसर है ऑप्शन ए, बढ़ जाता है। ऊपर मैंने आपको फ्रेंड्स ये बताया कि ताप बढ़ने पर जो द्रव होता है ना, द्रव, ठीक है, उसकी जो श्यानता होती है उस वो क्या होता है, घट जाता है, यानी विस्कोसिटी जो है वो कम हो जाती है। वहीं अगर हम बात करें गैसों की, गैसों की जो श्यानता होती है यानी विस्कोसिटी होती है ना फ्रेंड्स, वो बढ़ जाती है। ये आपने याद रखना है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। जब कोई पिंड एक निश्चित समयांतराल में एक ही निश्चित पथ पर बार बार अपनी गति को दोहराता है तो उस गति को हम क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों, यानी आवर्त गति, और इसी को हम हार्मोनिक मोशन भी बोलते हैं, ठीक है। आवर्त गति या हार्मोनिक मोशन वह गति होती है फ्रेंड्स जब कोई पिंड जो है एक निश्चित समयांतराल में एक ही निश्चित पथ पर बार बार अपनी गति को दोहराता है। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। द्रव्य तापमापी, जिसे कि हम लिक्विड थर्मोमीटर भी बोलते हैं, वह मुख्यतः किसका प्रयोग होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, उपयुक्त सभी, अल्कोहल और पारा। अल्कोहल और पारा जो होता है फ्रेंड्स, इसका प्रयोग होता है द्रव्य तापमापी पे, या बोल सकते हो लिक्विड थर्मोमीटर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं। सही आंसर है ऑप्शन ए, सौर सेल। सौर सेल जिसे कि हम सोलर सेल भी बोलते हैं, इसे हम प्रकाश वोल्टीय सेल भी कहते हैं। फ्रेंड्स ये जो प्रकाश वोल्टीय सेल होता है यानी सौर सेल होता है, इसका मुख्य कार्य क्या होता है कि ये जो प्रकाश वाली जो एनर्जी होती है, मतलब लाइट एनर्जी जो होती है, उसको बदलता है किसमें, इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिक एनर्जी में, यानी विद्युत ऊर्जा में बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण रेडियोधर्मी तत्व कौन सा है? सही आंसर है option D, thorium. Thorium friends वह रेडियोधर्मी तत्व है, या बोल सकते हो वो रेडियो एक्टिव तत्व है जो भारत में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना बात हुई है थोरियम की, ठीक है। थोरियम जो होता है फ्रेंड्स, इसका जो सिंबल होता है वो टी एच होता है, ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है। परमाणु क्रमांक भी पूछ लिया जाता है फ्रेंड्स, वो होता है नब्बे, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। निम्न में से कौन सा यूरेनियम समस्थानिक परमाणु ऊर्जा संयंत्र में बिजली उत्पादन में किया जाता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, यूरेनियम 235। यूरेनियम 235 जो होता है फ्रेंड्स, इसका प्रयोग हम करते हैं, मतलब ये यूरेनियम का समस्थानिक है और इसका प्रयोग जो हम फ्रेंड्स हम परमाणु ऊर्जा संयंत्र में करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, पेंडुलम घड़ी तीव्र गति से कब चलती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, शीतकाल में। शीतकाल में फ्रेंड्स जो पेंडुलम घड़ी होती है ना वो तीव्र गति से चलती है, ठीक है। पेंडुलम घड़ी को फ्रेंड्स हम लोलक घड़ियां भी बोलते हैं, ठीक है। जिस घड़ी में फ्रेंड्स, जिस घड़ी में ना कुछ इस तरह का लगा होता है, ठीक है, और ये कभी इस तरफ जाता है कभी इस तरफ जाता है, ठीक है। इस तरह की जो घड़ी होती है ना फ्रेंड्स, इसी को हम पेंडुलम घड़ी कहते हैं, यानी लोलक घड़ी कहते हैं। और ये शीतकाल में तीव्र गति से चलती है। तीव्र गति से चलने का मुख्य कारण क्या होता है फ्रेंड्स, शीतकाल में जो ये पेंडुलम है, पेंडुलम जो है ये इसका जो आकार होता है थोड़ा छोटा हो जाता है, ठीक है। छोटा होने की वजह से फ्रेंड्स ये तेज चलेगा और जो टाइम पीरियड होता है ना फ्रेंड्स वो भी कम हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, पैराशूट धीरे धीरे नीचे आता है जबकि उसी ऊंचाई से फेंका गया पत्थर तेजी से नीचे गिरता है, क्योंकि? सही आंसर है ऑप्शन ए, पैराशूट के पृष्ठ का क्षेत्रफल ज़्यादा है, अंततः वायु का प्रतिरोध अधिक होता है। फ्रेंड जो पैराशूट होता है ना, जब भी आप देखते हैं ऊपर से जब वो नीचे आता है बहुत ही धीरे धीरे आता है। वैसे ही फ्रेंड्स अगर हम पत्थर को ऊपर फेंकते हैं वो पत्थर बहुत ही तेज़ी से नीचे आ जाता है। इसका कारण क्या होता है कि जो पैराशूट होता है फ्रेंड्स, इसका जो पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है ना वो काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है, और वायु के प्रतिरोध अधिक होने के कारण वो धीरे धीरे नीचे आता है। एग्जाम्पल के फ्रेंड्स देखो, ये पैराशूट होता है कुछ इस प्रकार का होता है पैराशूट, ठीक है। आप देख रहे हो उसका क्षेत्रफल काफ़ी ज़्यादा है, जब ये नीचे आएगा फ्रेंड्स वायु का प्रतिरोध इसके ऊपर लगेगा, इसलिए उसको आने में बहुत टाइम लगता है और धीरे धीरे नीचे आता है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं हम, निम्न में से किस स्थान पर गुरुत्वीय त्वरण शून्य होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी, पृथ्वी के केंद्र पर, यानी जो पृथ्वी का सेंटर होता है फ्रेंड्स वहां पर गुरुत्वीय त्वरण, जिसको कि फ्रेंड्स हम जी भी लिखते हैं और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी बोला जाता है इसको, ये शून्य होता है। कहाँ पर? पृथ्वी के केंद्र पर। आपसे एग्जाम में पूछ लेंगे कि जी का मान पृथ्वी के केंद्र पर कितना होगा, आपका आंसर होगा शून्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, एक पेंडुलम की लंबाई को दोगुना कर दिया जाए तथा उसके गोलक के द्रव्यमान को आधा कर दिया जाए तो उसका आवर्तकाल हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन सी रूट टू हो जाएगा। इसको भी मुझे फ्रेंड्स आपको सॉल्व करवाना पड़ेगा। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए कि जो पेंडुलम होता है फ्रेंड्स, ठीक है, उसका जो टाइम पीरियड होता है ना उसका फॉर्मूला होता है T is equal to two pi under the root L upon G, ठीक है। फिर ये कहता है कि फ्रेंड्स जो लंबाई है पेंडुलम की जो लंबाई है उसको दोगुना किया जा रहा है, यानी जो हमारे पास टी डैश हो रहा है फ्रेंड्स वो कितना हो रहा है two pi under the root two L upon G, यही हो रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ से फ्रेंड्स देखो ये दोनों चीज़ें बराबर हैं, लेकिन यहाँ पे टू एक्स्ट्रा है, मैं इस टू को बाहर निकाल दूंगा तो बाहर जब निकालता हूँ कितना आता है टू पाई, ठीक है, L upon G root two, ठीक है, रूट टू ही आ रहा है। दोनों को जो फ्रेंड्स मैं डिवाइड करूंगा तो बस कितना आएगा रूट टू बचेगा, यानी कि तो उसका आवर्तकाल जो है वो रूट टू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने देखा रूट टू बाहर निकाल दिया क्योंकि जब टू रूट से बाहर आएगा तो रूट टू ही बनता है। ये मेरा आंसर आ गया और एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, यदि जीरो डिग्री सेल्सियस पर बर्फ़ के एक टुकड़े को एक बर्तन में मिलाया जाता है तो जिसमें पानी जीरो डिग्री सेल्सियस पर है तो क्वेश्चन ये कह रहा है फ्रेंड्स देखो जो बर्फ़ होता है फ्रेंड्स वो जीरो डिग्री का होता है, ठीक है। फिर कहता है कि एक बर्तन में मिलाया जाता है जिसमें पहले से ही पानी पड़ा हुआ है और ये जो पानी है ना फ्रेंड्स वो भी जीरो डिग्री सेल्सियस पर है। तो पूछ रहा है कि बताओ कि ये जो बर्फ़ है इस पर क्या फ़र्क पड़ेगा। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, बर्फ़ जो है ना फ्रेंड्स वो नहीं पिघलेगा। मतलब फ्रेंड्स ये जो बर्फ़ है वो पिघलेगा नहीं, ठीक है, ये आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। दो समतलीय दर्पण एक दूसरे के समानांतर रखे गए हैं, यदि एक वस्तु को इन दोनों के बीच रख, रखा जाए तो कुल कितने प्रतिबिंब प्रतिबिंब बनेंगे? सही आंसर है ऑप्शन बी अनंत, या बोल सकते हो इनफाइनाइट बनेंगे, ठीक है, मतलब बहुत सारे बनेंगे, ठीक है। तो इसके पीछे एक फॉर्मूला होता है, कभी भी अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि कितने प्रतिबिंब बनेंगे तो उसका फॉर्मूला होता है फिर देखो एन होता है नंबर, ठीक है, इसका फॉर्मूला होता है three hundred sixty upon theta minus one, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करना फ्रेंड्स, जो दर्पण है ना वो दोनों रखे गए कैसे हैं, पैरेलली रखे गए हैं, या बोल सकते हो कैसे रखे गए हैं, समानांतर रखे गए हैं। जब समानांतर रखे गए हैं तो फ्रेंड इनके बीच में एंगल कितना बनेगा, इनके बीच में जो एंगल बनेगा ना फ्रेंड्स वो बनेगा जीरो, ठीक है। और आप सभी को पता है फ्रेंड्स जब जीरो को मतलब 360 ऊपर है जीरो नीचे है, जीरो को किसी चीज़ से आप डिवाइड करोगे ना तो वो चीज़ इनफाइनाइट हो जाती है। इसलिए फ्रेंड इस क्वेश्चन का जो हमारा आंसर आ गया वो अनंत आ गया, या बोल सकते हो इनफाइनाइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, जब ध्वनि तरंगें चलती हैं तो अपने साथ लेकर चलती हैं। सही आंसर है इसका ऑप्शन ए ऊर्जा, यानी एनर्जी। कभी भी फ्रेंड जो ध्वनि तरंगें होती हैं वो चलती हैं तो अपने साथ ऊर्जा लेकर चलती हैं, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एंगस्ट्रॉम किसको अभिव्यक्त करने की इकाई है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी लंबाई। एंगस्ट्रॉम जो होता है फ्रेंड्स ये लंबाई को अभिव्यक्त करने की इकाई होती है, ठीक है। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। एंगस्ट्रॉम का सिंबल होता है कुछ इस प्रकार का, ठीक है, सिंबल भी एग्जाम में पूछा जाता है, ये ए के ऊपर छोटा सा गोला होता है। और फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि जो एक एंगस्ट्रॉम है वो कितने मीटर के बराबर होता है, तो फ्रेंड्स आपका आंसर होगा एक एंगस्ट्रॉम जो होता है वो बराबर होता है टेन की पावर माइनस टेन मीटर के, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किसी वस्तु का संवेग, संवेग को हम मोमेंटम भी बोलते हैं, किस पर निर्भर करता है? अगर आपको फ्रेंड्स याद होगा जो मैंने आपको ऊपर न्यूमेरिकल करवाया था, याद करो P को मैंने आपको बताया था कि P को हम संवेग से लिखते हैं और ये बराबर किसके होता है, एम वी के। एम क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पे मास है, मास को हम द्रव्यमान भी बोलते हैं। वी क्या है यहाँ पे, वेलोसिटी है, जिसे कि हम वेग भी बोलते हैं। तो क्वेश्चन क्या था, किसी वस्तु का संवेग किस पर निर्भर करता है? मास यानी कि द्रव्यमान पर निर्भर करता है। दूसरा है वेलोसिटी, जिसे कि हम वेग भी बोलते हैं, मतलब इन दोनों पे निर्भर करता है। तो हमारा आंसर क्या हो गया, ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों। फ्रेंड्स एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ मैं आपको, पाँच सेकंड लगेंगे सिर्फ मुझे, ठीक है। मेरा ना करंट अफेयर का चैनल आ गया है, करंट अफेयर चैनल का नाम है current affairs by Ravi study I Q G K. इसे फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, डेली सुबह चार बजे वीडियो आती है, डिटेल वाला पीडीएफ दिया जाता है। मेरा ब्लॉगिंग चैनल है Ravi X Y Z blog, इसे भी फ्रेंड्स आप सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिए। मेरा वेबसाइट है W W W dot Ravi study I Q G K dot com मेरे वेबसाइट से भी जुड़ जाइए। यहाँ पे फ्रेंड्स सब कुछ कंटेंट फ्री में मिलता है, ठीक है। स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप है seven eight one four double three double nine double nine से भी ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो, Ravi study I Q G के नाम से है। फ्रेंड देखो, जो भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ बिल्कुल नॉन स्टॉप पढ़ा रहा हूँ, एक सेकंड भी मैं आपका वेस्ट नहीं कर रहा, ठीक है। अगर आपको मेरा पढ़ाई हुआ पसंद आ रहा है फ्रेंड्स, कॉन्टेंट पसंद आ रहा है फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और कम से कम अपने दस फ्रेंड के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जब एक गैस सिलेंडर में दबाव बढ़ाया जाता है तो उसका द्रव्यमान डैश। सही आंसर इसका ऑप्शन बी स्थिर रहेगा। जब एक गैस सिलेंडर में दबाव को बढ़ाया जाता है तो फ्रेंड्स उसका जो द्रव्यमान होता है ना वो स्थिर रहेगा, मतलब कोई भी चेंज नहीं होगा। फोटो से समझाता हूँ आपको और अच्छे से समझ में आएगा। सबसे पहले फ्रेंड देखो, ये है कोई हमारे पास कोई सिलेंडर है, ठीक है, और हम क्या कर रहे हैं, ऊपर से दाब लगा रहे हैं। जब हम जब ऊपर से हम दबाव लगाएंगे तो फ्रेंड अंदर का जो प्रेशर है ना वो तो बढ़ेगा, ठीक है, कि दबाव बढ़ेगा अंदर का, लेकिन फ्रेंड जो मास है अंदर का, यानी अंदर की अंदर जो हवा का जो मास है या द्रव्यमान है, ठीक, वो चेंज नहीं होगा, क्योंकि यहाँ से जो जो गैस है फ्रेंड इसके अंदर वो बाहर थोड़ी ना निकल रही है, वो तो अंदर ही है, ठीक है। इस कारण से फ्रेंड जो उसका जो द्रव्यमान होता है, ठीक है, वो स्थिर रहेगा, उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, निम्न में से किस जगह पर जी का मान सबसे अधिक होता है? आप अब तक पढ़ते आ रहे थे कि अगर आप पोल्स पे जाते हो, ठीक है, यानी आप ध्रुवों पे जाते हो, तो वहाँ पे क्या होता है फ्रेंड, जी का मान बहुत अधिक होता है। जी को हम, मैंने आपको बताया था कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी बोलते हैं और इसे हम गुरुत्वीय त्वरण भी बोलते हैं, ठीक है। पोल्स पे यानी ध्रुवों पे सबसे ज़्यादा होता है। बट हमारा ऑप्शन में क्या दे रखा है, ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो इसका सही आंसर जो होगा फ्रेंड्स वो होगा अंटार्कटिका के किसी भी स्थान पर आप जाओगे, ठीक है, तो वहाँ पे जो जी होता है यानी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है, गुरुत्वीय त्वरण होता है, वो सबसे अधिक होता है, ठीक है। क्वेश्चन घुमा के पूछा गया था एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, यांत्रिक ऊर्जा में से जब आप गतिज ऊर्जा को माइनस करोगे तो किसके बराबर आएगा? तो सही आंसर है ऑप्शन सी, स्थितिज ऊर्जा के बराबर आएगा। आप सभी को पता है फ्रेंड्स, स्थितिज ऊर्जा जो होता है इसको हम बोलते हैं पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है, क्या बोलते हैं, पोटेंशियल एनर्जी बोलते हैं। देखो फ्रेंड्स फॉर्मूला होता है एक, फॉर्मूला क्या होता है, मैकेनिकल एनर्जी, ठीक है, मैकेनिकल एनर्जी को हम बोलते हैं यांत्रिक ऊर्जा, क्या बोलते हैं, यांत्रिक ऊर्जा बोलते हैं। ये बराबर होता है पोटेंशियल एनर्जी के प्लस काइनेटिक एनर्जी के। पोटेंशियल एनर्जी मैंने आपको बताया कि स्थिति ऊर्जा को भी बोलते हैं और ये जो काइनेटिक एनर्जी है ये हम गतिज ऊर्जा को बोलते हैं। ये दोनों का सम होता है, ठीक है। हमसे पूछा गया था बताओ कि यांत्रिक ऊर्जा यानी कि मैकेनिकल एनर्जी में से जब आप घटाओगे क्या, गतिज ऊर्जा यानी कि काइनेटिक एनर्जी, तो क्या आएगा, तो हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी तो ही आएगा फ्रेंड्स, यानी कि स्थिति ऊर्जा आएगा। ये मेरा आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ब्लोटिंग पेपर द्वारा स्याही को सोखने में कौन सा सिद्धांत होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी, केशिकीय अभिक्रिया परिघटना, जिसे कि मैंने आपको बताया कैपिलरी एक्शन भी बोलते हैं, ठीक है। ब्लोटिंग पेपर द्वारा स्याही को सोखने का जो सिद्धांत होता है फ्रेंड, उसे हम केशिकीय अभिक्रिया परिघटना कहते हैं, यानी कैपिलरी एक्शन कहते हैं।
ये क्या होगा यदि एक पेंडुलम घड़ी पृथ्वी से एक घूमती हुई कृत्रिम उपग्रह पर ले जाए तो? सही आंसर इसका ऑप्शन बी, घड़ी जो है वो काम नहीं करेगी। यदि क्या होगा यदि पेंडुलम घड़ी पृथ्वी से घूमती हुई कृत्रिम उपग्रह पर ले जाएं तो फ्रेंड्स घड़ी जो है काम नहीं करेगी, क्योंकि फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि कृत्रिम उपग्रह पर जब आप लेकर जाओगे फ्रेंड्स वहाँ पे जो ग्रेविटी होगी वो जीरो हो जाएगी। ग्रेविटी जीरो होने के कारण घड़ी जो है वो काम नहीं करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, शक्कर के घोल का तापमान बढ़ाने से शक्कर की विलेयता डैश। सही आंसर इसका ऑप्शन बी बढ़ जाती है। शक्कर का घोल जो है फ्रेंड्स अगर तापमान बढ़ाया जाए ना तो शक्कर की जो विलेयता होती है फ्रेंड्स वो बढ़ जाती है। ये आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ध्वनि की गति सबसे अधिक किसमें होती है? सही आंसर है ऑप्शन ए स्टील में। स्टील जो कि फ्रेंड्स एक तरह का ठोस है, ठीक है, ठोस है, यहाँ पे लिख देता हूँ, ठोस है जिसे कि हम सॉलिड भी बोलते हैं। इसमें जो फ्रेंड ध्वनि की गति होती है ना वो सबसे अधिक होती है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एक फोटो विद्युत सेल डैश परिवर्तित करता है। फोटो विद्युत सेल को हम फ्रेंड्स हम सोलर सेल भी बोलते हैं, ठीक है, सोलर सेल भी बोलते हैं। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। ऊपर ही मैंने आपको बताया था फ्रेंड्स ये, ठीक है, फोटो विद्युत सेल जो होता है ये प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। इसके बाद फ्रेंड्स आपके लिए सभी क्वेश्चन का रिवीजन रखा है ना, रिवीजन वाला पार्ट आप जरूर देखना, सभी क्वेश्चन आपको इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आने वाले हैं और याद भी होने वाले हैं। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं इस वीडियो का, रेक्टिफायर क्या होता है? रेक्टिफायर जो होता है फ्रेंड्स वो होता है एसी को डीसी में बदलने के लिए, ठीक है। एसी का मतलब होता है अल्टरनेटिंग करंट और डीसी का मतलब होता है डायरेक्ट करंट। अल्टरनेटिंग करंट जो होता है उसका उसका ग्राफ कुछ इस प्रकार का होता है और जो डीसी करंट होता है फ्रेंड्स उसका ग्राफ जो होता है उस प्रकार का होता है, ठीक है। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि जो डीसी करंट होता है ना फ्रेंड्स इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, तो फ्रीक्वेंसी जीरो होती है डीसी करंट की, ठीक है। और रेक्टिफायर का प्रयोग हम करते हैं एसी को डीसी में बदलने के लिए। फ्रेंड्स मैंने आपको ये छियालीस क्वेश्चन करवाए, उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे। मैंने आपको बिल्कुल डिटेल में पढ़ाया फ्रेंड्स, ठीक है। सारे क्वेश्चन में जितने भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन बन सकते थे सभी मैंने आपको करवाए हैं फ्रेंड्स, ठीक है। मेरा सारा का सारा कोर्स आपके लिए बिल्कुल फ्री होता है। अगर आपको पढ़ाया हुआ पसंद आ गया फ्रेंड्स, कंटेंट पसंद आ गया, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, कम से कम दस फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिएगा। मेरा जो ब्लॉगिंग चैनल है रवि एक्स वाई जेड ब्लॉग, उसे भी फ्रेंड्स आप शेयर कर दीजिएगा। आप इस वीडियो का सबसे बेहतरीन पार्ट है रिवीजन, मतलब जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको करवाए हैं आप फटाफट से रिवीजन करवा देता हूँ ताकि फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएँ और याद भी हो जाएँ। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं रिवीजन फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, पारे का न्यूनतम हिमांक कितना होता है? सही आंसर है माइनस उनतालीस degree Celsius. Next question revision का, लेंस सूत्र क्या होता है? सही आंसर है one upon V minus one upon U is equal to one upon F. Next question करते हैं रिवीजन का, परमाणु विखंडन में यूरेनियम को कौन तोड़ता है? सही आंसर है न्यूट्रॉन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वाट आवर कितने जूल के बराबर होता है? सही आंसर है एक वाट आवर जो होता है ये 3600 जूल के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम रिवीजन का। द्रव्यमान m और 9m को दो निकाय समान गतिशील ऊर्जा के साथ स्थानांतरित हो रहे हैं, उनके रैखिक संवेग का अनुपात डैश होगा। आंसर है एक अनुपात तीन। ये मैं आपको ऊपर प्रूफ करवा चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, दर्पण बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? सही आंसर है सिल्वर नाइट्रेट। इसका फॉर्मूला होता है A G N O three. Next question, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत का क्या अर्थ है? सही आंसर है ऊर्जा संरक्षित है, ना इसका सृजन होता है और ना ही विनाश। जिस बल के कारण गतिशील वस्तु में केंद्र से दूर जाने की प्रवृत्ति रहती है उसे क्या कहते हैं? आंसर है उसे हम कहते हैं अपकेंद्री बल। और फ्रेंड्स अपकेंद्री बल को हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी बोलते हैं। यहाँ पर लिख देता हूँ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ये भी काफी बार एग्जाम में पूछा गया है, वृत्ताकार पथ में केंद्र की ओर लगने वाले बल को क्या कहते हैं? सही आंसर है अभिकेंद्री बल कहते हैं। और अभिकेंद्री बल जो होता है इसका जो इसको फ्रेंड्स हम सेंट्रीपिटल फोर्स भी बोलते हैं, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का। दृश्यमान स्पेक्ट्रम, जिसे कि हम विजिबल स्पेक्ट्रम भी बोलते हैं, का तरंग दैर्ध्य कितना होता है? सही आंसर है उनतालीस सौ अंगस्ट्रोम से लेके छिहत्तर सौ अंगस्ट्रोम तक। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, पहाड़ों पर पानी निम्नलिखित किस तापमान पर उबलने लगता है? सही आंसर है 100 डिग्री सेल्सियस से कम पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम कोहरे के दौरान देख नहीं सकते, इसका मुख्य कारण क्या होता है? आंसर है प्रकाश का प्रकीर्णन, या बोल सकते हो स्कैटरिंग ऑफ लाइट। दाब का विमीय सूत्र क्या होता है? तो सही आंसर इसका M L minus one T minus two, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, धूमकेतु जिसे कि हम कॉमेट्स भी बोलते हैं, किसके चारों ओर घूमते हैं? आंसर है सूर्य के। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा तत्व प्रकृति में नहीं होता लेकिन कृत्रिम रूप से उत्पादित किया जा सकता है? आंसर है प्लूटोनियम, जो कि फ्रेंड्स एक रेडियोधर्मी तत्व है। जब तापमान धीरे धीरे कमी हो, जब तापमान में धीरे धीरे कमी आती है तो विशिष्ट ऊष्मा, जिसे कि हम स्पेसिफिक हीट भी बोलते हैं, पर क्या प्रभाव पड़ेगा? आंसर है कम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव गुर्दे की पथरी में पाया जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक कौन सा है? आंसर है कैल्शियम ऑक्सलेट। वस्तु का भार किस बल पर निर्भर करता है? आंसर है गुरुत्वाकर्षण बल के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं हम, भारहीनता वह स्थिति है जब किसी वस्तु का भार डैश प्रतीत होता है। आंसर है नगण्य, या बोल सकते हो शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य की फोटोग्राफी के लिए किस यंत्र का प्रयोग होता है? आंसर है स्पेक्ट्रोहीलियोग्राफ। द्रव का वह गुण जिसके कारण द्रव केशनली में अप, में अपनी सतह से ऊपर चढ़ जाता है या नीचे उतर जाता है, इसे क्या कहते हैं? आंसर है इसे हम कहते हैं केशिकत्व, या बोल सकते हो आप कैपिलरी एक्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं, ताप बढ़ने पर द्रव की श्यानता, श्यानता को हम विस्कोसिटी भी बोलते हैं, पर क्या फर्क पड़ता है? आंसर है घट जाती है। ताप बढ़ने पर गैसों की श्यानता पर क्या फर्क पड़ता है? आंसर है बढ़ जाती है। क्वेश्चन है हमारा, जब कोई पिंड एक निश्चित समयांतराल में एक ही निश्चित पथ पर बार बार अपनी गति को दोहराता है तो उस गति को डैश कहते हैं। आंसर है आवर्त गति या बोल सकते हो हार्मोनिक मोशन। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं हम रिवीजन का, द्रव तापमापी में मुख्यतः किसका प्रयोग होता है? आंसर है अल्कोहल का या बोल सकते हो पारे का प्रयोग होता है। द्रव तापमापी को हम लिक्विड थर्मोमीटर भी बोलते हैं। फ्रेंड इसके बाद जो मैंने आपके लिए दस क्वेश्चन का टेस्ट रखा है ना, टेस्ट आप जरूर अटेम्प्ट करना, टेस्ट ही आपको बेस्ट बनाता है। और जो मेरा ब्लॉगिंग चैनल है Ravi X Y Z friend, उसे please Ravi X Y Z blogs, उसे फ्रेंड्स प्लीज़ आप शेयर शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। Ravi X Y Z blogs मेरा यूट्यूब चैनल है, इसे भी सब्सक्राइब एंड शेयर करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं। आंसर है सौर सेल। भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण रेडियोधर्मी तत्व कौन सा है? आंसर है थोरियम। निम्न में से कौन सा यूरेनियम समस्थानिक परमाणु ऊर्जा संयंत्र में बिजली उत्पादन में किया जाता है? आंसर है यूरेनियम 235। पेंडुलम घड़ी तीव्र गति से कब चलती है? आंसर है शीतकाल में। और अगर आपसे पूछा जाए कि पेंडुलम घड़ी जो होती है वो धीरे कब चलती है, तो वो होती है समर में, यानी ग्रीष्मकाल में धीरे चलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पैराशूट धीरे धीरे नीचे आता है जबकि उसी ऊंचाई से फेंका गया पत्थर तेजी से नीचे गिरता है क्योंकि? सही आंसर है पैराशूट के पृष्ठ का क्षेत्रफल ज़्यादा है, अतः वायु का प्रतिरोध अधिक होता है। निम्न में से किस स्थान पर गुरुत्वीय त्वरण शून्य होता है? आंसर है पृथ्वी के केंद्र पर। एक पेंडुलम की लंबाई को दोगुना कर दिया जाता है तथा उसके गोला तथा उसके गोलक के द्रव्यमान को आधा कर दिया जाता है तो उसका आवर्तकाल हो जाएगा। फ्रेंड्स इसका आंसर है रूट टू, और मैं आपको ये ऊपर प्रूव करवा चुका हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का। यदि शून्य डिग्री सेल्सियस पर बर्फ के एक टुकड़े को एक बर्तन में मिलाया जाता है जिसमें पानी शून्य डिग्री सेल्सियस पर है तो डैश। आंसर है कोई बर्फ नहीं पिघलेगा। आंसर है नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो सम समतलीय दर्पण एक दूसरे के समानांतर रखे गए हैं, यदि एक वस्तु को इन दोनों के बीच रखा जाए तो कुल कितने प्रतिबिंब बनेंगे? आंसर है अनंत, यानी इन्फानाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब ध्वनि तरंगें चलती हैं तो अपने साथ लेकर चलती हैं डैश। आंसर है ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एंगस्ट्रॉम किसको अभिव्यक्त करने की इकाई है? आंसर है लंबाई को। किसी वस्तु का संवेग, जिसे कि हम मोमेंटम भी बोलते हैं संवेग को, किस पर निर्भर करता है? आंसर है द्रव्यमान और वेग, क्योंकि इसका फॉर्मूला होता है P is equal to M V। P P क्या है इसमें? संवेग है। M क्या है इसमें? द्रव्यमान है। V क्या है इसमें? वेग है। जब एक गैस सिलेंडर में दबाव बढ़ाया जाता है तो उसके द्रव्यमान डैश। आंसर है स्थिर रहेगा।
ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, निम्न में से किस जगह पर जी का मान सबसे अधिक होता है? आंसर है अंटार्कटिका के किसी स्थान पर। और फ्रेंड्स ये जो जी है यहाँ पे, इसको हम गुरुत्वीय स्थिरांक भी बोलते हैं इस छोटे जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, यांत्रिक ऊर्जा में से जब गतिज ऊर्जा को हम माइनस करते हैं तो क्या आता है? आंसर है स्थितिज ऊर्जा आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लोटिंग पेपर द्वारा स्याही को सोखने में कौन सा सिद्धांत होता है? आंसर है केशिकीय अभिक्रिया परिघटना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या होगा यदि एक पेंडुलम घड़ी पृथ्वी से एक घूमती हुई कृत्रिम उपग्रह पर ले जाएं? आंसर है घड़ी काम नहीं करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, शक्कर के घोल का तापमान बढ़ाने से शक्कर की विलेयता पर क्या फर्क पड़ेगा? आंसर है बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि की गति सबसे अधिक किसमें होती है? आंसर है स्टील में। एक फोटो विद्युत सेल डैश परिवर्तित करता है। आंसर है प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं रिवीजन का, इसके बाद 10 क्वेश्चन का टेस्ट है, टेस्ट आप जरूर अटेम्प्ट करना। रेक्टिफायर का प्रयोग होता है, आंसर है एसी को डीसी में बदलने के लिए। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 46 क्वेश्चन करवाए, उसके बाद मैंने आपको ये सभी क्वेश्चन का रिवीजन भी करवा दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे। फ्रेंड्स ये सबसे बेहतरीन तरीका था पढ़ने का, जिस तरीके से मैंने आपको पढ़ाया। पहले मैंने आपको सभी क्वेश्चन पढ़ाए हैं, फिर सभी क्वेश्चन का मैंने आपको रिवीजन भी करवाया। अब लास्ट में दस क्वेश्चन का टेस्ट है। टेस्ट लेने से पहले मैं आपको बता दूँ फ्रेंड्स, जो मेरा ब्लॉगिंग चैनल है Ravi X Y Z blog, इसे फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। Current affairs by Ravi study I Q G K है फ्रेंड्स, इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए। करंट अफेयर का चैनल है और ये मेरा ब्लॉगिंग चैनल है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हम टेस्ट। टेस्ट के लिए आपको all the best. First question है हमारा टेस्ट का, पारे का न्यूनतम हिमांक कितना होता है? चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर, आंसर आपने कमेंट करके देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेस्ट का, लेंस सूत्र क्या होता है? फ्रेंड्स अगर आपको ज़्यादा टाइम चाहिए आप वीडियो को पॉज करके टाइम ले सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा टेस्ट का, परमाणु विखंडन में यूरेनियम को कौन तोड़ता है? आंसर आपने कमेंट करके देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा टेस्ट का, एक वाट आवर कितने जूल के बराबर होता है? चार ऑप्शंस हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। फ्रेंड्स अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ पसंद आ रहा है, फ्रेंड्स कंटेंट पसंद आ रहा है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और शेयर भी जरूर करिएगा। द्रव्यमान m और 9m के दो निकाय समान गतिशील ऊर्जा के साथ स्थानांतरित हो रहे हैं, उनके रैखिक संवेग का अनुपात डैश होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं टेस्ट का, दर्पण बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? चार ऑप्शंस हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत का क्या अर्थ होता है? चार ऑप्शंस हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जिस बल के कारण गतिशील वस्तु में केंद्र से दूर जाने की प्रवृत्ति रहती है उसे क्या कहते हैं? आंसर आपने कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृत्ताकार पथ में केंद्र की ओर लगने वाले बल को क्या कहते हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन, दृश्यमान स्पेक्ट्रम जिसे कि हम विजिबल स्पेक्ट्रम भी बोलते हैं का तरंग दैर्ध्य कितना होता है? आंसर आपने कमेंट करके बताना है। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 46 क्वेश्चन करवाए डिटेल में, फिर सभी क्वेश्चन का मैंने आपको रिवीजन भी करवाया ताकि फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए और याद भी आए। ठीक है, लास्ट में मैंने आपके 10 क्वेश्चन का टेस्ट भी ले लिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे और याद भी हो गए होंगे इसी वीडियो में। बिल्कुल बेहतरीन तरीके से मैंने पढ़ाया ताकि फ्रेंड्स आपको चीज़ें और अच्छे से समझ में आ जाए और हमेशा के लिए याद भी रहें। सारे क्वेश्चन फ्रेंड्स एक एग्जाम लेवल के थे। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हर एग्जाम के लिए फ्रेंड्स ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल थी फ्रेंड्स, क्योंकि मैं जो भी क्वेश्चन आपके लिए लेकर आता हूँ फ्रेंड्स एक एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन लेकर आता हूँ जो कि आपको एग्जाम में देखने को मिले। ठीक है, अगर आपने कोई एग्जाम दिया होगा फ्रेंड्स, आपको मैं जितनी वीडियो करवा चुका हूँ ना साइंस की फ्रेंड्स, आप ये समझ लो कि आपका सेवेंटी टू एट्टी परसेंट जो क्वेश्चन आने वाला ना एग्जाम में वो मैं अपनी वीडियो में कवर कर चुका हूँ। ठीक है, वीडियो कंप्लीट हो चुकी है फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक जरूर करके जाइएगा। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और अपने फैमिली में, अपने फ्रेंड सर्कल में भी हमारे चैनल के बारे में बताइएगा और वीडियो को शेयर भी ज़रूर करिएगा। ठीक है, उस और मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि फ्रेंड्स अगर आपने करंट अफेयर पढ़ना है बिल्कुल बेस्ट लेवल का, तो हमारे करंट अफेयर चैनल पे आइए। चैनल का नाम है current affairs by Ravi study I Q G K. ठीक है, इस करंट अफेयर चैनल पे जाके फ्रेंड्स आप करंट अफेयर की तैयारी कर सकते हो। सुबह चार बजे वीडियो आती है और डिटेल वाला पीडीएफ दिया जाता है। मेरा ब्लॉगिंग चैनल है फ्रेंड्स, इसे भी प्लीज़ आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा। Ravi X Y Z blogs नाम है इसका। टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो, Ravi study I Q G के नाम से। मेरा वेबसाइट भी आ गया है friends, W W W dot Ravi study I Q G K dot com. किसी भी ब्राउजर में जाइए आप या गूगल पे सर्च करिए, इकट्ठे लिखना है आपको, W W W dot Ravi study I Q G K dot com है। स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप है मेरा seven eight one four double three double nine double nine, इसे भी फ्रेंड्स आप ज्वाइन कर लीजिए। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.